नमस्कार बच्चों, तो आज हम लोग सेकंड चैप्टर शुरू कर रहे हैं। एक्साइटेड तो हो गए आप लोग, ठीक है। और आपको जैसे कि मैं बता दूं, इस चैप्टर का नाम है inverse trigonometry function, matric function, ठीक है। तो बच्चों, आप लोगों ने टेंथ में पढ़ा था identity and some some formulas, basic formulas. फिर आपने इलेवेंथ में कुछ हाफ एंगल फॉर्मूलेज और कुछ नए नए टाइप के फॉर्मूलेज और नए तरह के क्वेश्चंस किए थे। लेकिन बच्चों, अब बात आती है कि अगर ये चीज इनवर्स में हो जाए तो काम कैसे चलेगा, इसको इनवर्स में हम लोग कैसे बात कर सकते हैं, ठीक है। जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि भाई, अब जैसे देखिए, अब एक बात बताइए मुझे, एक सिंपल सी बात बताइएगा भाई, पंद्रह पंद्रह यहां पे क्या नंबर पुट करूं कि पांच आ जाए, ठीक है। तो आपने बोला जी तीन पुट करो, तीन पंजे पंद्रह होता है, ठीक है। लेकिन अब तक हम क्या करते थे कि भाई पंद्रह बटा तीन लिखते थे, बताओ यहां पे क्या आएगा। ये तो सीधा सीधा क्वेश्चन था, ये क्या था, ये सीधा सीधा क्वेश्चन था कि भाई इसको काटेंगे तो आपने आंसर लिख दिया पांच। लेकिन अगर इसी क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा उल्टा कर दूं, अपनी तरफ से ट्विस्ट कर दूं, तो मैं ये लिख दूंगा जी यहाँ पे पंद्रह है, यहाँ पे ऐसा कौन सा नंबर है जिसकी वजह से यहाँ पे पांच आना चाहिए। तो आप लोग करेंगे अच्छा ऐसे ऐसे है क्या, चलो ठीक है, यहाँ पे भाई अगर तीन आ जाएगा, सॉल्व करेंगे, काटेंगे, पांच दिया पंद्रह, तो इसका मतलब आंसर तीन। तो भाई जब हम किसी क्वेश्चन को जो पहले सिंपल तरीके से हो रहा था उसी को थोड़ा क्या कर दे, उल्टा कर दे, उसी का उल्टा पूछने लग जाए, तो हम लोग क्या बन जाता है वो इनवर्स। जैसे एक छोटी सी बात ले रहा हूं, अभी तक आपसे बोला गया बताओ भाई साइन सिक्सटी की वैल्यू क्या है, तो आप फटाक से जवाब देते हैं root three by two, root three by two. तो अगर आपसे बोला जाए कि sine inverse root three by two की कितनी वैल्यू होगी, तो भाई अगर साइन सिक्सटी पे root three by two value आ रही है तो रूट थ्री बाई टू की वैल्यू साइन कितने डिग्री पे होगी, तो सिक्सटी डिग्री पे होगी। ये आंसर। मतलब अब तक एंगल दे के वैल्यू पूछी थी, अब वैल्यू दे के एंगल पूछेगा। सिंपल सी बात अगर मैं आपको सिंपल शब्दों में समझाऊं, ठीक है। तो बच्चों इन्हीं सारी बातों को हम लोगों ने टेस्ट कर लिया है और ये पता कर लिया है कि किस किस तरीके से हम लोग sine, cos, tan, sec, cosec, cot, इन सब का आंसर कैसे निकाल सकते हैं। इनकी हम लोगों ने वैल्यू जीरो से लेके टू पाई तक सारी वैल्यू हम लोगों ने कहां तक निकालना कब सीख ली थी, इलेवेंथ क्लास में। और आज उसी चीज का टेस्ट हम लोग दोबारा करने जा रहे हैं, ठीक है। तो कुछ बेसिक टर्म्स होंगे वो मैं सिखाऊंगा, ठीक है। अच्छा, मोस्टली टीचर देखो, कई टीचर हैं जो इसको ग्राफ से भी समझाते हैं, ठीक है, कई टीचर्स हैं इनको अलग और तरीके से समझाते हैं। तो भाई मैं आपको ना इतने कॉम्प्लिकेशन में नहीं डालूंगा कि आपको ग्राफ समझाऊं, ऐसे समझाऊं, तो होगा क्या, वो आपके लिए खुद ही कॉम्प्लिकेटेड सा लगेगा। तो मैं ऐसे काम ही नहीं करूंगा, मैं ऐसा करना शुरू कर देता हूं ताकि आप लोगों के लिए ये एक बिल्कुल ईजी खेल बन जाए, आपको रेंज डोमेन की परख पता चल जाए कि आखिरकार क्या चीज है। ठीक है, अब देखो एक टेबल है, मैं टेबल बनाता हूं पहले यहाँ पे, पहले वो टेबल देख लो। अगर ये टेबल समझ जाओगे ना तो सब समझ जाओगे आप। देखो पहले ये टेबल बना दो मेरे को, ओ सॉरी, ठीक है, टेबल देखो, टेबल देखो, बिल्कुल आसान सी टेबल है। साइन इनवर्स एक्स मान लो, ठीक है, और ये इसका डोमेन है, डोमेन, ठीक है, डोमेन साइन इनवर्स यहां लिख लेता हूं, साइन इनवर्स एक्स, यहाँ एंगल एक्स चल रहा है, ठीक है। डोमेन है अपना माइनस वन से वन, ठीक है, और रेंज है इसकी, रेंज है इसकी माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू। ब्रैकेट देख लो कौन सा वाला है, ब्रैकेट, इस ब्रैकेट का मतलब समझते हो ना, less than and equal to, ठीक है, और ये सारा होता है, या ग्रेटर देन इक्वल टू, ठीक है, ठीक। अच्छा अगला देखो, कॉस इनवर्स एक्स क्या है, माइनस वन से वन, लेकिन इसका जो रेंज है वो बदल गया, जीरो से पाई हो गया, ठीक है। अब अगला देखो टेन इनवर्स एक्स, तो इसका ऑल रियल नंबर होते हैं डोमेन, और लेकिन एंगल होगा माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू, ठीक है। अगला है कॉसेक इनवर्स एक्स, साइन का उल्टा तो कॉसेक होता है ना, तो सारे रियल नंबर होंगे, बस माइनस वन से लेके वन के बीच में कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। जब ऐसा है तो एंगल में भी कुछ चेंज आएगा, एंगल में चेंज आया माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू, लेकिन जीरो को इन्वॉल्व नहीं करेंगे, ठीक है। अच्छा अगला क्या है, कॉसेक के बाद सीकेंट इनवर्स एक्स, तो इसका क्या है, all real number minus one one, ठीक है, और इसका होगा जीरो से पाई, लेकिन पाई बाय टू को इन्वॉल्व नहीं करेंगे, ठीक है। अगला क्या है, सीकेंट के बाद cot, cot inverse x all real number, ठीक है, और ये जीरो से पाई के बीच में, ठीक है। चलिए शुरू करें। हाँ जी, आज जरा ध्यान से समझना बच्चों, पहले पहले ध्यान से समझना, <clears throat> ध्यान से समझिए अब इसको, ठीक है। हाँ जी, ध्यान से समझेंगे इनको। हाँ जी, अब देखो जरा क्या करना है इन्हें, इन्हें क्या करना है समझना है बच्चे। साइन इनवर्स एक्स की मैक्सिमम से मैक्सिमम वैल्यू कितनी जा सकती है, वन, और मिनिमम से मिनिमम वैल्यू कितनी जा सकती है, माइनस वन।
कितनी जा सकती है? माइनस वन, ठीक है। इससे नीचे वैल्यू कभी नहीं जाएगी इसकी। और ये जो एंगल है ये किसके बीच में घूम रहा होगा बच्चों? ये माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू के बीच में घूम रहा होगा, कभी भी देख लेना, ठीक है। इवन यहां तक अगर मैं बात करूं, ये इसके डोमेन मतलब ये इनकी वैल्यू घूमने की बात है, इनकी सारी वैल्यू इन्हीं के बीच में घूमेगी, ठीक है। अगर इसी तरीके कॉस इनवर्स का देखें तो इसका भी माइनस वन से वन के बीच में घूमेगी वैल्यू, ठीक है। और एंगल कहां से कहां तक? जीरो से पाई के बीच में, जीरो से पाई के बीच में ही एंगल घूमता रहेगा इसका। जब मैं सॉल्व कराऊंगा तो दिखाऊंगा आपको कि देखना हर बार कॉस का जो यानी वैल्यू आएगी, कॉस इनवर्स एक्स की जो भी वैल्यू आएगी वो इसी के बीच में होगी, या एक्स की जो भी वैल्यू होगी वो इसी के बीच में होगी। और अगर इससे बाहर जाती है तो वो क्या करेगा, एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, ठीक है। वो तो जब मैं आपको क्वेश्चन करवाऊंगा ना तो एक एक चीज क्लियर होगी, बस इसको अपने दिमाग में रखना है, ठीक है। टेन इनवर्स एक्स, ठीक है, ये इसके कोई भी रियल नंबर आ सकते हैं, कोई भी रियल नंबर, ठीक है। जितनी आप वैल्यू आगे बढ़ते रहोगे तो कोई भी रियल नंबर इसमें आ सकता है। लेकिन बच्चों इसका एंगल हमेशा माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू के बीच में रहेगा। हाँ, अब मैं एक बात और बताना चाहूंगा बच्चों, इस ब्रैकेट का मतलब समझ रहे हो ना तुम लोग, पहले ध्यान से देखना। अगर ब्रैकेट है ऐसे तो इसका मतलब है कि मान लो कोई एक्स नंबर जो इनके बीच में आ रहा है वो ऐसे रहा होगा, लेकिन अगर ब्रैकेट लगा हुआ है ऐसे और कोई एक्स नंबर इनके बीच में आ रहा है तो इसका मतलब यह है कि वो ए से बड़ा भी है और ए के बराबर भी हो सकता है, और बी से छोटा भी है और बी के बराबर भी हो सकता है। इसे कहा जाता है क्लोज्ड ब्रैकेट, इसे कहा जाता है ओपन ब्रैकेट, ठीक है। इस ब्रैकेट में हम इसे इन्वॉल्व नहीं करते हैं, जबकि इस ब्रैकेट में हम इसको इन्वॉल्व करते हैं। ये बातें हमने सेट्स के चैप्टर में सीख ली थी इलेवेंथ में, ठीक है। अच्छा, इसी प्रकार कॉसेक इनवर्स एक्स, ये सारे रियल नंबर को बिलोंग करेगा, लेकिन माइनस वन से वन के बीच में इसकी कोई वैल्यू नहीं आएगी, ठीक है। इसी वजह से cosec inverse x minus pi by two से पाई बाय टू के बीच में तो रहेगा, लेकिन जीरो डिग्री पे नहीं। क्यों? क्योंकि कॉसेक जीरो इन्फिनिटी होता है, अगर याद हो आपको, ठीक है। अच्छा, इसी प्रकार सेक इनवर्स एक्स, ठीक है, सारे रियल नंबर रहेंगे लेकिन इसके बीच की कोई वैल्यू नहीं ली जाएगी। क्यों? क्योंकि जीरो से पाई के बीच में तो एंगल ले सकते हैं, लेकिन पाई बाय टू नहीं ले सकते। क्यों? क्योंकि सेक पाई बाय टू भी क्या होता है, इन्फिनिटी, इस वजह से। अच्छा, अब रह गया कॉट, तो कॉट का भाई क्या है, ऑल रियल नंबर और जीरो से पाई। अब तुम बोलोगे सर कॉट कॉट में भी तो आता है ये इन्फिनिटी, तो उसको क्यों नहीं लिया? लेकिन क्यों इसलिए नहीं लिया क्योंकि जब इसके कभी भी क्वेश्चंस क्रिएट होंगे ना तो वो आपको इन्फिनिटी बन, बनाते हुए दिखाएंगे, कभी भी इन्फिनिटी बनाते हुए नहीं दिखाएंगे, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखना। तो बच्चों ये फटाफट नोट कर लो, ठीक है। जब मैं एक एक करके सारे क्वेश्चंस करवाऊंगा तो ये अपने आप तुम्हारा क्या हो जाएगा, उसमें समझ में आना शुरू हो जाएगा कि हमें क्या करना है, ठीक है। चलिए क्वेश्चंस करवाता हूं मैं।
तो देखो भाई अब आपको क्या करना है, अब जैसे कि देखना मैं इन्हीं के बेसिस पे आपको कुछ क्वेश्चंस करवाऊंगा, वो देखो। जैसे एक क्वेश्चन ये ले लो, जैसे मान लीजिए हमने ले लिया भाई कि cos inverse root three by two, और हमसे क्वेश्चन में बोला गया कि भाई फाइंड द प्रिंसिपल वैल्यू। अब याद होगा आपको प्रिंसिपल वैल्यू आप लोगों ने अपने बचपन में इलेवेंथ क्लास में निकाले भाई, कैसे निकाले भाई, कुछ एंगल निकालते थे, एंगल मींस आप x की वैल्यू निकालते थे, सही बात है। तो एक काम करो, सबसे पहले क्या काम करो आप भाई, लेट करो कि cos inverse root three by two x के बराबर है, आप ये लेट कर लो, ठीक है, आप ये लेट कर लो। तो आप क्या देखेंगे, आप लोग क्या देखेंगे, बस सिंपल सा एक काम करना है, इसको उठा के उस तरफ ले जाओ, इसको उठा के उस तरफ ले जाओ, तो भाई यहां पे रूट थ्री बाय टू रह जाएगा। कॉस इनवर्स एक्स को वहां लेके जाओगे तो क्या बन जाएगा, कॉस एक्स, हाँ कि ना। अरे भाई इनवर्स हट जाता है ना, आप लोगों ने भाई डिटर्मिनेंट में भी यही देखा है, ए को उठा के उधर लेके जाओगे तो इनवर्स हो जाएगा, लेकिन जब इनवर्स वाले को उठा के इधर लाओगे तो वापस वहीं आ जाएगा। अच्छा, तो अब जल्दी से बताओ कॉस एक्स जो है वो रूट थ्री बाय टू कहां पर होता है, जल्दी बताओ, थर्टी पर। तो क्या मैं इसकी जगह पे कॉस पाई बाय सिक्स लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं, जल्दी बोलो, लिख सकता हूं ना। अब आपको पता ये सेम हो गया, तो x बराबर किसके आ गया, पाई बाय सिक्स के। अब हमें चेक करना है कि हमारी वैल्यू ठीक है कि नहीं, तो जल्दी बताओ ये वैल्यू हमने निकाली, एंगल जो निकाला है वो किसके लिए, कॉस इनवर्स की वैल्यू में। अच्छा अब जल्दी बताना भाई, जो एंगल आया है वो क्या है, पाई बाय सिक्स। क्या पाई बाय सिक्स जीरो से पाई के बीच में आता है? अरे बिल्कुल आता है, क्योंकि पाई बाय सिक्स क्या होता है, थर्टी डिग्री, और जीरो तो जीरो है, और पाई कितना होता है, वन एट्टी। तो भाई जीरो से वन एट्टी के बीच में हमारा थर्टी डिग्री लाई करता है, और जब लाई करता है तो इसका मतलब हमारा आंसर बिल्कुल ठीक है, और यही हमारी प्रिंसिपल वैल्यू है। कोई दिक्कत किसी को? ठीक। और अगर आप पता कर रहे हो रूट थ्री बाय टू, तो देखो रूट थ्री बाय टू तो माइनस वन से वन के बीच में आता ही है, बिल्कुल डेफिनेटली, ठीक। तो इस तरीके से बच्चों हमें क्वेश्चन करना है, तो ये कर लिया आपने। तो अब मैं क्या कर रहा हूं, मैं इसको मिटा रहा हूं, और आपको अब चेक करना है कि क्या हम जितने भी आंसर निकाल रहे हैं क्या वो इनके अंदर लाई कर रहे हैं, यही आपको चेक करना है, ठीक है। क्योंकि एक दो बार होगा ऐसा कि आपके साथ आंसर मैच ना करे, तो उसको दूसरे तरीके से करवाया जाएगा, ठीक है। चलो अब देख लो फटाफट, ठीक है। अब जैसे एक क्वेश्चन और देखो, ये क्वेश्चन देखो, जैसे हमने देखा कॉसेक इनवर्स टू, इसकी प्रिंसिपल वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। तो पहले तो इसको लेट कर लो भाई, किसके बराबर, x के बराबर। फिर कॉसेक को उठा के उधर लेके जाओगे तो ये बन जाएगा कॉसेक x बराबर में क्या आया, टू। अच्छा कॉसेक की वैल्यू टू कहां पर होती है, थर्टी पे, तो क्या मैं कॉसेक पाई बाय सिक्स लिख सकता हूं? बिल्कुल। तो x की वैल्यू क्या आई, पाई बाय सिक्स। अब जल्दी से चेक करो अपने रेंज में रेंज में चेक करो क्या कॉसेक की वैल्यू, हाँ जी, क्या कॉसेक की वैल्यू भाई हमें किस पे चेक करना था, देखो फटाफट रेंज आपके सामने ला रहा हूं मैं। कॉसेक की वैल्यू की रेंज है माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू के बीच, लेकिन जीरो इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए। तो क्या pi by six, pi by six बोले तो थर्टी डिग्री, क्या माइनस नाइनटी से नाइनटी के बीच में आएगा? बिल्कुल आएगा। तो इसका मतलब हमारा आंसर बिल्कुल सही है। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन और करते हैं। चलो अब ये क्वेश्चन करके देखो। हाँ जी, अब इस क्वेश्चन को करके दिखाओ मुझे, कोई बच्चा है जो फटाफट, एक मिनट का टाइम दिया जा रहा है, करके दिखाओ। Sine inverse minus root three by two, जल्दी से करके दिखाओ इसे। ठीक, जल्दी जल्दी करके दिखाओ फटाफट। चलो मैं उम्मीद करता हूं हो गया होगा अब तक। अब देखो, हाँ जी, इसको लेट किसके बराबर करोगे? एक्स के। उठा के उधर ले जाओ, सॉरी यहाँ साइन इनवर्स है बच्चों, सॉरी सॉरी सॉरी, लिखने में मिस्टेक हो गई भाई। Sine inverse minus root three by two, minus ही है ना, हाँ ठीक है। तो यहाँ लेट कर लो एक्स के बराबर, साइन को उठा के उधर ले जाओगे प्लस का हो जाएगा, साइन एक्स बराबर minus root three by two. चलो भाई देखो, माइनस का तो हमने ठेका लिया नहीं, लेकिन इतना पता है कि रूट थ्री बाई टू जो होता है ना वो सिक्सटी डिग्री पे होता है। अच्छा, अब आप लोगों ने टेंथ नाइन इलेवेंथ क्लास में फॉर्मूला पढ़ा था, साइन माइनस थीटा बराबर minus sine theta, tan minus theta बराबर माइनस टेन थीटा। फॉर्मूले में एक एक करके लिखवाता चलूंगा आप लोगों को, ठीक है। अच्छा, अगला क्या रह गया, कॉट माइनस थीटा बराबर माइनस का कॉट थीटा। उसके बाद क्या था, कॉसेक माइनस थीटा बराबर माइनस का कॉसेक थीटा, लेकिन कुछ केस अलग हो गए थे। कॉस माइनस थीटा बराबर होता था प्लस का कॉस थीटा, और सेक माइनस थीटा भी बराबर होता था प्लस का सेक थीटा, यही होता था, हम लोगों ने ये पता किया। तो जल्दी बताओ, साइन एक्स बराबर भाई minus sine theta, minus sine theta क्या साइन माइनस थीटा के बराबर होगा? अरे बिल्कुल होगा। चलो अब हमें आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है, बस हमें चेक करना है कि भाई साइन के रेंज क्या है। तो भाई साइन का रेंज था माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू के बीच में, यही है। अच्छा अब जल्दी से बता दो भाई, माइनस पाई बाय टू का मतलब क्या होता है? माइनस नाइनटी, और पाई बाय टू का मतलब क्या होता है? नाइनटी। तो चलो चेक करते हैं, क्या माइनस का पाई बाय थ्री इसके बीच में आ रहा है? क्या माइनस का पाई बाय थ्री इसके बीच में आ रहा है? अरे भाई माइनस का पाई बाय थ्री की वैल्यू होती है माइनस सिक्सटी, तो माइनस सिक्सटी तो भाई इसके बीच में कहीं ना कहीं आ रहा होगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि बिल्कुल लाई कर रहा है। तो इसका मतलब ये देखा हमने कि माइनस पाई बाय थ्री जो है वो माइनस पाई बाय टू से लेके पाई बाय टू के बीच में आ रहा है। तो इसका मतलब हमारा जो एक्स आया वो क्या आया, माइनस का पाई बाय थ्री। इस तरीके से हमें प्रिंसिपल वैल्यू निकालनी है। चाहे तो एक क्वेश्चन और देखो, एक क्वेश्चन और देखो, जैसे ये देखो, हाँ भाई एक क्वेश्चन ये देखो, कॉस इनवर्स माइनस का वन बाय रूट टू, ये थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ये क्वेश्चन देखना, इसको लेट करोगे x के बराबर। अब देखना, अब यहां पे थोड़ी सी जो है भाई गाड़ी थोड़ी सी अपने अलग गियर में आएगी। कैसे? कॉस इनवर्स एक्स को उठा के वहां ले जाओ, आपका कॉस एक्स बनेगा, हाँ कि ना? बचा वन माइनस रूट टू, यहां तक क्लियर। अच्छा, अब बच गया कॉस एक्स, ठीक है जी, कॉस एक्स, हाँ जी, माइनस एक बटा दो क्या बन गया, माइनस एक बटा रूट दो क्या बनेगा, जल्दी बोलो, कॉस पाई बाय फोर। क्यों? क्योंकि वन बाय रूट टू होता है क्या, कॉस फोर्टी फाइव, ठीक। अब भाई देखो, कहने को, अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, कहने को ये क्या है, minus cos pi by four, minus cos pi by four. अब भाई ऐसा तो कोई फॉर्मूला बनता हुआ दिखाई दे नहीं रहा मुझे, ऐसा तो कोई फॉर्मूला बनता हुआ दिखाई दे नहीं रहा मुझे, ठीक है। और अगर मैं, अगर मैं इस माइनस को एंगल के पास लेके भी चला जाता हूं तो भाई क्या ये फॉर्मूला इसको अप्लाई करता हुआ दिखाई दे रहा है? नहीं दिखाई दे रहा। ये फॉर्मूला इसको अप्लाई करता हुआ नहीं दिखाई दे रहा। तो हम इसको भाई करवाएंगे अप्लाई। कैसे करवाएंगे? अब याद करो, आप लोगों ने अपने इलेवेंथ क्लास में एक चीज सीखी थी, क्या भाई? ऑल स्कूल टू कॉलेज, बताया था ना, यही रट्टा लगवाते हैं हर कोई, ठीक है। ऑल का मतलब क्या कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में सबकी वैल्यू पॉजिटिव, स्कूल का मतलब क्या, साइन और उसका उल्टा कॉसेक, ठीक है, इनकी वैल्यू पॉजिटिव, बाकी सबकी नेगेटिव। टी का मतलब क्या, टी का मतलब टेन और उसका उल्टा कॉट, उनकी वैल्यू पॉजिटिव, बाकी चारों की नेगेटिव। सी कॉलेज, कॉलेज का मतलब क्या कि सी का मतलब कॉस और कॉस का उल्टा सेक, इसकी वैल्यू पॉजिटिव इन दोनों की, बाकी सबकी नेगेटिव। यही सीखा था ना हमने, ठीक है, यही सीखा था हम लोगों ने इलेवेंथ क्लास में। तो बच्चों एक बात बताओ, ये कॉस एक्स अगर नेगेटिव आ रहा है, अगर कॉस एक्स नेगेटिव आ रहा है तो इसका मतलब क्या है कि वो कौन कौन से क्वाड्रेंट में हो सकता है, मुझे ये बताओ। तो ये देखो, कॉस की वैल्यू एक तो फर्स्ट में पॉजिटिव है और एक फोर्थ में पॉजिटिव है, तो इसका मतलब या तो वो सेकंड में होगा या तो वो थर्ड में होगा। अब हमेशा जो घड़ी घूमती है उसके उल्टे में जाते हैं हम लोग, यानी एंटी क्लॉकवाइज। तो अगर मैं एंटी क्लॉकवाइज यहां से शुरू करूं तो पहले कौन सा क्वाड्रेंट पड़ता है, सेकंड पड़ता है। तो भाई मैं ना इस एंगल को सेकंड क्वाड्रेंट में लेके जाऊंगा। कौन से क्वाड्रेंट में लेके जाऊंगा? सेकंड क्वाड्रेंट में। और सेकंड क्वाड्रेंट में पहुंचने के लिए प्यारे बच्चों हम माइनस किसमें से करते हैं? पाई में से माइनस करते हैं। याद आया कुछ? पाई में से क्या माइनस करेंगे? Pi by four. क्यों माइनस करेंगे? क्योंकि कॉस चार एकम चार और तीन, ये थ्री पाई बाय फोर। और भाई देखो हमारा एंगल क्या आ गया, x बराबर थ्री पाई बाय फोर। अब देखो कॉस की जो रेंज थी वो क्या थी, जीरो से पाई, तो जीरो कितना है, जीरो, पाई कितना है 180, तो जल्दी बता दो थ्री पाई बाय फोर कितना होता है। तो थ्री पाई बाय फोर होता है बच्चों पैंतालीस गुने में तीन, एक सौ पैंतीस डिग्री। तो क्या 135 डिग्री जीरो से 180 के बीच में आता है? बिल्कुल आता है। तो इसका मतलब हमारा आंसर सही है। अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे कि सर आपने ये आंसर क्यों नहीं लिया, क्या गलती है इसमें? तो गलती ये है मेरे बच्चों कि माइनस का पाई बाय फोर होता है माइनस फोर्टी फाइव, लेकिन कॉस तो क्या कह रहा है, कॉस तो कह रहा है कि भाई मैं जीरो से पाई के बीच में ही एंगल लूंगा। तो बच्चों जीरो से पाई का मतलब क्या हुआ, जीरो से 180 के बीच में, जीरो से 180 के बीच में। तो क्या जीरो से 180 के बीच में माइनस का 45 आ सकता है कभी? भाई कभी नहीं आ सकता। जीरो से 180 के बीच में माइनस का 45 कभी नहीं आ सकता। तो इसलिए हमने इसका क्या चेक किया, क्वाड्रेंट, जो कि क्वाड्रेंट कहां निकला, सेकंड में। और सेकंड क्वाड्रेंट में इसकी वैल्यू थ्री पाई बाई क्या थी, फोर थी। और सेकंड क्वाड्रेंट में होने की वजह से ही इसकी वैल्यू क्या है, नेगेटिव है। ठीक है, फटाफट नोट करो, एक क्वेश्चन और कराता हूं, जल्दी नोट करो, ऐसा ही एक क्वेश्चन और भी कराता हूं मैं। इधर का तो नोट कर ही लिया होगा, आज टेंशन ला तो सिर्फ 2.1 ही कराऊंगा, ज्यादा वो खतरनाक काम नहीं। एक और देखो, tan inverse minus root three, tan inverse minus root three किसके बराबर लेट कर लेंगे, x। इसमें भी आपको प्रिंसिपल वैल्यू ही निकालनी है, ठीक है, निकालो निकालो जरा, पहले tan inverse को वहां ले जाओ, tan x बनेगा माइनस का रूट थ्री, हाँ जी रूट थ्री कितने पे होता है, सिक्सटी पे, तो tan sixty कितना आ गया, माइनस का pi by sorry pi by three. अच्छा अब फॉर्मूले को आप अच्छे से जानते हो कि भाई माइनस का टेन माइनस का टेन माइनस थीटा बराबर होता है माइनस टेन थीटा, अप्लाई कर रहा है, लगाओ फॉर्मूला, तो भाई माइनस का टेन थीटा क्या बन जाएगा, tan minus theta, tan minus theta. हाँ जी, अब आपको ये चेक करना है, रेंज में ये चेक करना है क्या रेंज के अंदर माइनस पाई बाय थ्री आ सकता है, क्या रेंज के अंदर माइनस पाई बाय थ्री आ सकता है। तो बच्चों देखो, इसकी जो वैल्यू थी टेन की, अगर टेन के रेंज की वैल्यू आपने देखी होगी तो टेन के रेंज की वैल्यू क्या थी, माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू के बीच, और ब्रैकेट भी कौन सा वाला है, ओपन वाला, ब्रैकेट भी कौन सा वाला है, ओपन वाला। तो जल्दी से बता दो फटाफट, क्या माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू के बीच में minus pi by three lie कर रहा है? अगर कर रहा है तो हाँ बोलो, नहीं कर रहा है तो ना बोलो, जल्दी बोलो।
तो बच्चों मोस्टली का आंसर होगा हाँ। क्यों होगा? क्योंकि माइनस पाई बाय टू होता है माइनस नाइनटी और पाई बाय टू होता है नाइनटी, और माइनस पाई बाय थ्री क्या होता है? माइनस का सिक्सटी। तो भाई माइनस का सिक्सटी तो इसके बीच में आएगा, तो इसका मतलब x की value minus pi by three. बस इतना सा चेक करना होता है। तो अगर आपको रेंज याद है तो आप एक सेकंड में आंसर निकाल देंगे, रेंज याद नहीं है तो भाई फिर तो गोल गोल घूमते रहो। तो इसीलिए सबसे पहला काम आप लोग रेंज याद करेंगे, और दूसरा काम इलेवेंथ क्लास के जो मैंने लास्ट क्लास में ही समझा दिया था मैंने कि इलेवेंथ क्लास के कुछ बेसिक फॉर्मूले हैं वो पढ़ना शुरू कर दो, ठीक है। जैसे कि ये क्वाड्रेंट हो गया, ठीक है। तो फटाफट इन क्वेश्चन को रिवाइज कर लो। मैं आपको इसके बाद पांच मिनट का इलेवेंथ रिवाइज करा रहा हूं, ठीक है, ताकि आप लोगों के दिमाग में ये बात दोबारा आ जाए कि हम लोगों ने इलेवेंथ में क्या पढ़ा था, ठीक है। चलो ये तो नोट कर लिया होगा। अब मैं थोड़ा सा इलेवेंथ याद दिला रहा हूं आप लोगों को, एक बार देख लेना। चलो ये क्वाड्रेंट हुआ करता था भाई, फर्स्ट क्वाड्रेंट जीरो डिग्री से शुरू होता था, 90 डिग्री तक रहता था, 90 डिग्री। अब मैं 90 पाइंटी कुछ नहीं करूंगा, सीधा पाई बाय टू, ठीक है जी। ये 180 होता था लेकिन मैं इसको पाई लिखूंगा। ये 270 था लेकिन मैं इसे 3 पाई बाय टू लिखूंगा। यहां पे भाई क्या होता था 360, लेकिन मैं 2 पाई लिखूंगा। क्या सीखा हमने कि भाई फर्स्ट क्वाड्रेंट जो होता है वो जीरो से पाई बाय टू के बीच में होता है, जहां पे ऑल ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन की वैल्यू क्या पॉजिटिव होती है, क्या पॉजिटिव होती है वैल्यू। अच्छा, अब आप लोगों ने देख लिया कि भाई सारे ट्रिग्नोमेट्री वैल्यू पॉजिटिव होती है, लेकिन अगर बात करें हम सेकंड क्वाड्रेंट की, तो सेकंड क्वाड्रेंट में एंगल पाई बाय टू से पाई के बीच में चलता है, ठीक है, जहां पे साइन और उसका उल्टा कॉसेक, इनकी वैल्यू पॉजिटिव, बाकी चारों की कॉस की, सेक की, टेन की और कॉट की, इन सभी की वैल्यू क्या चलती है भाई, नेगेटिव चलती है इनकी वैल्यू, ठीक। अब बात अगर मैं करूं थर्ड की, थर्ड क्वाड्रेंट की, तो ये पाई से थ्री पाई बाय टू के बीच में होता है, ठीक है, पाई से थ्री पाई बाय टू के बीच में होता है, जहां पर क्या, जहां पर क्या, फटाफट बता दो भाई, कॉसेक सॉरी टेन और उसका उल्टा कॉट, इनकी वैल्यू तो होती है पॉजिटिव, बाकी चारों की क्या होती है नेगेटिव, जो बच गए बाकी चार। थर्ड क्या होता है, थर्ड होता है थ्री पाई बाय टू से लेके टू पाई के बीच में, जहां पे कॉस और उसका उल्टा सेक, इनकी वैल्यू तो पॉजिटिव होती है, बाकी जो चार बच जाते हैं उनकी वैल्यू नेगेटिव। ये मैंने आपको इलेवेंथ क्लास में सिखाया था और एक बार दोबारा रिवाइज करा दिया है, ठीक है। तो देख लो, इसमें सबकी वैल्यू पॉजिटिव, इसमें साइन और कॉसेक की पॉजिटिव, बाकी सबकी नेगेटिव, इसमें टेन और कॉट की पॉजिटिव, बाकी सबकी नेगेटिव, इसमें कॉस और सेक की पॉजिटिव, बाकी सबकी नेगेटिव। तो इस तरीके से चलेगा, ठीक है, कोई दिक्कत? चलो अब ये हो गया। अब एक चीज और सीख लो, लगे हाथ, एक चीज और सीख लो, ठीक है, एक चीज और सीख लो। हाँ एक चीज और बता देता हूं, एक तो ये रेंज तो सीखना ही है, ठीक है, एक चीज और इसमें ऐड कर लेना अपनी तरफ से, क्या ऐड करवा दूं, क्या ऐड करवा दूं, नेगेटिव एंगल फॉर्मूले तो बता ही दिए, ठीक है, एक फॉर्मूला रह गया, चलो ठीक है अभी उसको छोड़ दो, पहले तो आप ये करना सीखो। चलो अब ये करके दिखाओ मुझे, सेक इनवर्स माइनस टू, ये करके दिखाओ। चलो वीडियो पॉज करो और फटाफट एक मिनट में करके दिखाओ मेरे को। चलो हो गया होगा तो देखो, तो पहले तो लेट करेंगे किसके बराबर, एक्स के, सेक इनवर्स वहां ले जाओ, बन जाएगा सेक एक्स, ये बनेगा माइनस का टू। अब आपको तो पता ही है भाई माइनस का टू कितने पे आएगा, सिक्सटी पे, तो सेक पाई बाय थ्री। लेकिन भाई बात यह है कि माइनस वाला कोई यहाँ पे फॉर्मूला इसका बनता है नहीं, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो एक काम करो, ये माइनस अंदर ले जाओ, ठीक है, तो ये बन जाएगा माइनस का पाई बाय थ्री, ठीक। अब चेक करना है रेंज के हिसाब से क्या सेक की value minus pi by three के बीच में आती है। चलो चेक करो, हाँ जी रेंज चेक करो सेक का, तो ये आता है जीरो से पाई के बीच में, लेकिन पाई बाय टू नहीं होना चाहिए। तो भाई एक बात बता दो, ये माइनस का पाई बाय थ्री क्या इन प्लस वालों के बीच में कभी भी आ सकता है? कभी नहीं आ सकता। तो जब नहीं आ सकता तो भाई हमें अरेंज करेंगे। अब चेक करो कि सेक की वैल्यू नेगेटिव कहां पर है, तो मैंने आपको बता दिया भाई, भाई देखो फर्स्ट में और फोर्थ में तो सेक की वैल्यू पॉजिटिव है, तो इसका मतलब सेकंड और थर्ड में इसकी वैल्यू क्या रहेगी, नेगेटिव। और एंटी क्लॉकवाइज अगर देखा जाए तो सेकंड क्वाड्रेंट पहले पड़ता है, तो हम इसको सेकंड में लेके जाएंगे। किसमें लेके जाएंगे, सेकंड में। और सेकंड में कैसे जाते हैं, पाई में माइनस करके। कैसे जाते हैं, पाई में माइनस करके। तो सेक, हाँ जी, तीन और ये टू पाई बाय थ्री, तो भाई देखो x बराबर किसके आ गया, टू पाई बाय थ्री, तो ये आपका रेंज है, ठीक है। अब चेक करो टू पाई बाय थ्री कितना होता है, टू पाई बाय थ्री होता है, पाई बाय थ्री का मतलब सिक्सटी, साठ दूनी एक सौ बीस, तो बच्चों जीरो तो जीरो ही है, पाई एक सौ अस्सी है, तो क्या एक सौ बीस इसके बीच में आएगा? बिल्कुल आएगा। और हाँ, क्या अप्लाई नहीं करेगा, 90 डिग्री अप्लाई नहीं करेगा। तो भाई हमारा आंसर 90 डिग्री थोड़ी आया है, हमारा आंसर तो 120 डिग्री आया है, तो इसका मतलब हमारा आंसर बिल्कुल ठीक है। कोई दिक्कत? तो चलो आज की क्लास यहीं ओवर करके मैं आप लोगों को 2.1, टू पॉइंट वन पूरी की पूरी एक्सरसाइज आप लोगों को मैं होमवर्क में दे रहा हूं, ठीक है, पूरी की पूरी एक्सरसाइज आप लोगों को होमवर्क में दी जा रही है, ठीक है। इसके जितने भी क्वेश्चन है, चौदह क्वेश्चन है इसमें, ठीक है, पूरे चौदह के चौदह क्वेश्चन आप लोग सॉल्व करके मुझे होमवर्क में सेंड करेंगे। और उसके नेक्स्ट क्लास में पूरे एक क्लास तक आपको फॉर्मूले चल, मैं फॉर्मूले चलाऊंगा, जो इलेवेंथ के फॉर्मूले थे वो सारे के सारे फॉर्मूले मैं यहाँ पे करवा दूंगा, ठीक है। तो आज की क्लास में यहीं ओवर कर रहा हूं, ठीक। तो आप लोग टू पॉइंट वन पूरा खत्म करके लेकर आएंगे, ठीक है।